हर हर महादेव किसान बंधुओं, मैं लवकुश पाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल LK PAL kheti bari में। किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं चूहों के ऊपर। ये हमारी जितनी भी फसल हैं, चाहे वह गन्ना हो या गेहूं हो, सरसों, मटर, चना, धान आदि सभी फसलों में बहुत ही अधिक मात्रा में नुकसान करते हैं। ये हमारी फसल को खाते तो हैं ही, साथ में पौधों को कुतर कुतर कर गिरा देते हैं, जिससे हमारे फसल की बहुत ही अधिक मात्रा में नुकसान होता है, बर्बाद होता है। आज हम बात करेंगे गेहूं के फसल में चूहों से अपने फसल को नुकसान होने से कैसे बचाएं। इसके लिए हम आपको दो तरीके बताऊंगा किसान भाइयों, जिसे आप अपना कर चूहों से अपने गेहूं के फसलों को बर्बाद होने से बचा सकेंगे। तो इसलिए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले किसान भाइयों, आपको एक बात बता दूं कि वीडियो को बिना भगाए अंत तक देखें, तभी आपको इसका लाभ मिल पाएगा। किसान भाइयों, एक तो उपाय है घरेलू उपाय, जिनका उपयोग करके हम चूहों को मार गिराएंगे तथा अन्य अपने खेतों से इनको भगा पाएंगे। और दूसरा जो है किसान भाइयों, रासायनिक विधि है, जिसका उपयोग करके बड़े आसानी से हम चूहों के मार भगाएंगे, इन पर काबू पा सकेंगे। तो हम पहले बात करते हैं रासायनिक विधि। किसान भाइयों, जो रासायनिक तरीका के बारे में, इसके लिए हम आपको लेना क्या है, यह दवा जो मैं बता रहा हूँ, उस दवा का नाम है जिंक फास्फाइड। यह बहुत जहरीली दवा है। इसको आपको किसान भाइयों 20 ग्राम लेना है। यह जो मात्रा है किसान भाइयों, वो एक एकड़ के लिए है। एक एकड़ में 20 ग्राम दवाई काफ़ी है। और इसको लेने के बाद आपको किसान भाइयों एक किलो गेहूं का आटा लेना है। फिर उसमें इस दवाई को मिलाकर मिला लें और फिर आप इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल मिला लें। अगर किसान भाइयों हो सके तो आप मूंगफली का तेल ले लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अपने हिसाब से अंदाज़ा से 10 से 15 ग्राम ले लें। वो हम किसान भाइयों इसलिए मिलाते हैं कि जो इस दवाई जिंक फास्फाइड की गंध होती है या महक होता है, वो सरसों को तेल को मिलाने से थोड़ा कम हो जाता है। और वहीं पर अगर मूंगफली का तेल होगा तो इससे दवाई की महक बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात यह है, चूहों को काफ़ी पसंद आता है मूंगफली, इनको काफ़ी पसंद आता है, जिससे चूहों चूहे इसको आसानी से खा लेते हैं। तो किसान भाइयों, इसको लेने के बाद आटे को गूँथ ले, उसमें पानी डालकर, ध्यान रहे ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए। ध्यान में देने वाली सबसे बड़ी बात किसान भाइयों, आटे को गूँथते वक्त हाथ में दस्ताना पहनकर ही गूँथे, क्योंकि यह बहुत ही जहरीली दवा है। यह दवाई आपको किसान भाइयों कृषि रक्षा इकाई से बहुत ही आसानी से मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको आटे को अच्छे से गूँथ कर इसका छोटा-छोटा गोली बनाकर अपने गेहूं के खेत में जगह-जगह पर पूरे खेत में रख दें। शाम के समय में फिर किसान भाइयों रात में जैसे ही चूहे इसको खाएंगे, खाते ही सारे के सारे चूहे मर जाएंगे। लेकिन यहाँ पर आपको एक बात का विशेष ध्यान रखें रखना होगा कि दवा को खेत में जब आप डालें तो उस समय आपको आपके खेत में कहीं भी पानी नहीं होना चाहिए। नहीं तो होता क्या है कि जब चूहे इसको खाते हैं उन्हें प्यास बहुत लगती है और यदि वे पानी पी लेंगे तो मरने का चांस जो है बहुत कम हो जाता हो जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अब बात करते हैं घरेलू उपाय के बारे में। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको पका हुआ अमरूद लेना है और फिर इसको अपने खेत के बाहरी हिस्से में शाम के समय रख दें। तो इससे होता क्या है किसान भाइयों की चूहों को अमरूद का महक बहुत दूर तक पड़ता है। वो जैसे ही रात को बाहर निकलेंगे अमरूद खाने के लिए, बाहरी हिस्से बाहरी हिस्से की तरफ खेत में जाएंगे। ऐसे ही दो चार दिन तक प्रतिदिन करके उन्हें अपने खेत से भगा सकते हैं। इससे मरेंगे तो नहीं, लेकिन वे प्रतिदिन रात को अमरूद खाने के चक्कर में घूमते रहेंगे और घूमते घूमते आपके खेत से दूसरे खेत में चले जाएंगे। तो इस तरह से किसान भाइयों, आप इस तरीके को अपनाकर चूहों से अपने फसल को बर्बाद होने से बचा सकते हैं। मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए तथा दूसरे किसान भाइयों के पास भी शेयर करिए ताकि वो भी इस जानकारी से अवगत हों और इसका लाभ ले सकें। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे वाले बटन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि खेती बाड़ी से संबंधित वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हर हर महादेव।